हाय गाइस, जैसा कि आपको पता है अब आप लोग का जो पेपर है आपको वो ऑनलाइन मोड पर होना है, ठीक है। लेकिन अब आपका सबसे ज़्यादा कमेंट इस पर आ रहा है कि सर जो एग्ज़ाम अब होगा ऑनलाइन पेपर कैसे होता है, उसका क्या क्या गाइडलाइन होता है, क्या क्या हमें है, कुछ एक बताइए। यहाँ पे अभी तक तो कोई गाइडलाइन जारी नहीं किया गया है, लेकिन एट्थ सेमेस्टर का जो पेपर हुआ था बी वालों का, इसी तरीके से अगर आप बात करेंगे सिक्स सेमेस्टर का पेपर हुआ था जो आपका पॉलीटेक्निक वालों का और आपका फार्मेसी का फाइनल ईयर, ठीक है, बाकी जितने भी कोर्स थे उन सबका जो पेपर हुआ था उस समय एक एग्जामिनेशन गाइडलाइन आया हुआ था जो कि ऑनलाइन पेपर कराने का था, ठीक है। तो उसमें से मैं कुछ कुछ पॉइंट आपको मैं बता देता हूँ, क्योंकि हूबहू तो ये नहीं हो पाएगा या ये भी हो ही सकता है, आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे आइडिया मिल जाएगा कि कैसा आपका रूल रेगुलेशन हो सकता है। तो आइए हम यहाँ पे ऑफिशियली साइट पर यहाँ पे आ चुके हैं। ये आपका चार नौ दो हज़ार बीस का आर्टिकल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं परीक्षा हेतु छात्र छात्रों को निर्देश दिया गया है। यहाँ पे नंबर को बांटा गया है, यहाँ पे नंबर आप देख सकते हैं यहाँ पे बांटा है, ठीक। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अंतिम सेमेस्टर का ये आपका आया हुआ था, ठीक है, जो कि आपका अप्रैल मई 2020 सेशन का ही था। यहाँ पे आपका थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों का यहाँ पे दे दिया था, ठीक है। अब यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ चीज़ों को यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जैसे आपका ये पूरा है, इस तरह से आपका जो मार्किंग है वो यहाँ पे दे दिया है कि कैसा आपका मार्किंग किया जाएगा ऑनलाइन पेपर का। तो ये यहाँ पे मार्किंग बताया हुआ था और कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे रूल रेगुलेशन थे, जैसे कि यहाँ पे 10 बजे आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका पेपर आपके ईमेल या व्हाट्सअप में आएगा। स्पीड यहाँ पे ये बोला था आपको स्कैन करना होगा अपने कॉपी को। कॉपी क्या होगा आपका 40 पेज का आपका कॉपी रहेगा, जैसे आपको सी एस बी टू में मिलता है सेम वैसे ही आपका कॉपी रहने वाला है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे भी हुआ था। और आपका सबका ए फोर साइज का हो सकता है, आप चाहें तो लाइनिंग ले सकते हैं या चाहें तो आप ब्लैक पूरा ले सकते हैं ब्लैंक पेज का। तो ये इस तरह से इनका पेपर हुआ था। उसके बाद यहाँ पे इनका क्या था कि इनको 30 मिनट पहले आपका क्या होता था क्वेश्चन पेपर मिलता था, और उसके बाद आपका यहाँ पे तीन घंटा उनको पेपर लिखने के बाद आपका एक से दो घंटे का समय इनको मिलता था कि आप अपने पेपर को पीडीएफ बना करके जो भी व्हाट्सअप नंबर आपके कॉलेज से प्रोवाइड किया गया है वहाँ पे आपको दिया जाएगा। तो ये आपका पूरा इस तरह से फाइनल ईयर वालों का पेपर कंप्लीट हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच बजे तक का जो टाइमिंग है वो कॉलेज को दिया गया है, कॉलेज भेजेगा यूनिवर्सिटी को। और यहाँ पे तीन बजे तक का टाइमिंग यहाँ पे दिया हुआ था कि स्टूडेंट भेजेंगे कॉलेज को, ठीक। तो ये दो तरह का टाइमिंग यहाँ पे दिया था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक चीज़ यहाँ पे ये भी था कि जो आपका आंसर होगा दोनों तीनों चारों जितने भी कॉपी उन सबका आंसर हंड्रेड परसेंट सेम नहीं होना चाहिए, ठीक है। जो भी वर्ड है जैसा जिस जगह में सजा हुआ है उस तरह से ना हो, नहीं तो वहाँ पे नकल प्रकरण का यहाँ पे कार्रवाई करने के लिए यहाँ पे बात किया गया था। तो इस तरह से कुछ यहाँ पे था। अब चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं कि M Tech का जो पेपर हुआ था उसमें भी यहाँ पे क्या गाइडलाइन उन्होंने दिया हुआ था। तो हम अब आ गए हैं आपका M Tech का जो पेपर हुआ अप्रैल मई सेशन 2020 का, इनका भी जो गाइडलाइन ऑनलाइन पेपर का है, आइए इस पर हम कुछ कुछ पॉइंट को देख लेते हैं जो कि यहाँ पे अलग अलग है, ठीक है।
यहाँ पे जो पॉइंट था इसमें यहाँ पे क्या है, मॉनिटरिंग का बात किया गया था, ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड किया जाएगा, इमेज आपका देखा जाएगा, ये यहाँ पे बात किया था, कुछ नया पॉइंट था, ठीक है। बाकी सारे जो पॉइंट थे वो आपके लगभग लगभग जो फाइनल ईयर का पेपर हुआ है सेम उसी की तरह थे। तो M tech में यहाँ पे क्या था कि ऑडियो वीडियो यहाँ पे रिकॉर्ड करने की बात इन्होंने किया था यूनिवर्सिटी के द्वारा। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका कुछ ऐसा ही होगा, जैसा भी आपका होगा आपको गाइडलाइन यहाँ पे दे दिया जाएगा। हालांकि अभी तक आया नहीं था, लेकिन आपके कमेंट में काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चन आ रहे थे कि सर क्या हो सकता है गाइडलाइन। तो यहाँ पे जो मैंने आपको दोनों गाइडलाइन को समझाने की कोशिश की, यहाँ से एक ओवरव्यू आपको मिल गया होगा कि दोनों का पेपर इस पैटर्न पर हुआ था। तो आपका जो पेपर होगा इन दोनों पैटर्न के इर्द गिर्द ही आपका पेपर हो सकता है। जो आपका बैक का पेपर है या अप्रैल मई सेशन का जो आपका रेगुलर का पेपर है, इन सब का पेपर आपका क्या है, जनवरी से फरवरी के बीच आपका हो जाना है, ऑनलाइन मोड पर होना है। और ऑनलाइन पेपर का जो भी गाइडलाइन आगे आता है आपको अच्छे से समझा दिया जाएगा। अभी जो ओवरव्यू था वो हम आपको देने की कोशिश किए। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में आपका स्वागत है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। तब तक जय हिंद, जय भारत।